आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। ये जब तस्वीरें देखी तो सबके आँखों में आँसू आ गए। ये तस्वीरें हैं दोस्तों भारत की। सत्रह भारतीयों को बचाया गया है। Ministry of External Affairs, member of parliament Sahni, कमाल का काम किया उन्होंने। और ट्यूनिश में जो इंडियन एम्बेसी है उसके द्वारा, तुनिशिया में बेसिकली, ये एक कमाल का मिशन रहा। और ये फिर से बताता है कि अगर आप बाहर जा रहे हैं तो बहुत ही सोच समझ के जाएँ। अनमोल सिंह जो कि तेईस साल के हैं, अपनी मां से चिपट के बहुत रोए। मां बोल रही है मेरा बेटा मेरा बेटा, दैट्स इट, यही निकल रहा था। परमजीत सिंह, हालाँकि एक पिता जब अपने बच्चे को लेने आया तो वो दिखा नहीं। टोनी 21 साल का, एक तरफ हर कोई खुशियाँ मना रहा था, एक पिता बड़ी आस लिए कि मेरा बेटा आएगा और इनमें मेरा बच्चा भी होगा, लेकिन वो कहीं नहीं दिखता। उसकी मौत हो चुकी है। उसको इतना टॉर्चर किया गया कि वो मर गया बेंगाजी में। पिता बहुत रोए, जहाँ एक तरफ जश्न वहाँ एक तरफ दुख। यही है जिंदगी। शायद सबके माता-पिता यही सोच रहे होंगे कि काश हमने इनको भेजा ही ना होता, क्योंकि ये बुरे सपने सपने से कम नहीं था। तो क्या कहानी हम बात करेंगे, लेकिन उससे पहले दोस्तों हमारा शानदार कोर्स स्ट्रेस एडिक्शन और टाइम मैनेजमेंट का, इसको आप जरूर अवेल करें, आपको बहुत ज़्यादा फायदा होगा। पचास किताबों का रिव्यू, रिकॉर्डेड लेक्चर्स हैं, पच्चीस के करीब लेक्चर्स हैं, और you know मज़ा आ जाएगी आपको। ओके, शुरू करते हैं। तो ये है लीबिया, देख रहे हैं आपको? लीबिया के बारे में पहले आप जान लीजिए। अफ्रीका का देश है, सिक्सटींथ लार्जेस्ट, अगर एरिया वाइज देखें तो दुनिया का सोलह सबसे बड़ा देश है, लेकिन पॉपुलेशन में एक सौ आठ नंबर पे आता है। हर पॉपुलेशन डेंसिटी वहाँ पे पता कितनी है? हर स्क्वायर किलोमीटर में खाली चार लोग रहते हैं। सत्तर लाख के करीब पॉपुलेशन है, बहुत ही कम लोग रहते हैं क्योंकि पूरा रेगिस्तानी इलाका है, बहुत गर्मी पड़ती है, ज्यादातर जो लोग रहते हैं वो समुद्र साइड ही रहते हैं, और ये बगल में ही है तुनिशिया, ठीक है। तो बड़ा इंपॉर्टेंट रहा यहाँ पे राज शासन था, किंग इद्रिस जो है वो सत्ता संभाल रहे थे। लेकिन 1969 में कौन आता है हम सबको पता है, 27 साल का मुअम्मर अल गद्दाफी, जिसने सब कुछ बदल के रख दिया। गद्दाफी ने लीबिया को अपने कब्जे में ले लिया। ब्लडलेस रेवोल्यूशन आया यहाँ पे। गमाल अब्दुल नासिर को गद्दाफी जो है वो अपना आइडल मानता था, लेकिन उसके बाद जितने भी इजिप्शियन लीडर आए, उन सबसे चिढ़ता था। पैलेस्टीनियन लीडर से यासिर अराफात हो गए, अनवर सादत, इन सबसे बहुत ज़्यादा चिढ़ता था। इनफैक्ट आपको बता दूँ कि जॉर्डन का वो कौन था लीडर, उसको मारने तक का बोल दिया था मुअम्मर गद्दाफी में। क्या प्लानिंग की थी कि हटा दो, मार देते हैं जो हमारे साथ नहीं चलेगा, समझ रहे हो? इजराइल से कैसे तुम हाथ मिला रहे हो। 1988 में जब Pan Am air, Pan Am airlines जब फटा तो मुअम्मर अल गद्दाफी का उसमें हाथ था। रोनाल्ड रीगन ने पागल कुत्ता बोल दिया था कि इस पागल कुत्ते ने एक पूरे हवाई जहाज को उड़ा दिया। 1996 में जेल में हजार कैदियों को मरवा दिया था इसने, कत्लेआम। कॉलेज में चार स्टूडेंट जिन्होंने मुअम्मर अल गद्दाफी के खिलाफ प्रदर्शन किया था, गेट पे फांसी पे लटका दिया था चारों को। भयानक, बहुत अय्याश इंसान, सनकी था, बहुत अय्याश इंसान। शुरुआत में लीबिया सही था, ठीक है, हालाँकि यह भी बोला जाता है कि मुअम्मर अल गद्दाफी के समय लीबिया स्टेबल था। लीबिया आपको बता दूँ भारत के कोई डिप्लोमेटिक इसीलिए बहुत मुश्किल हुई क्योंकि भारत की एम्बेसी लीबिया में नहीं है। भारत से रिलेशन लीबिया के ठीक ठाक रहे हैं, कभी बहुत अच्छे। भाई हम सबको पता है कि जब असरानी जी थे भारत के राजदूत और जब इंदिरा गांधी की सरकार थी तो मुअम्मर अल गद्दाफी जो है वो बड़ा रिक्वेस्ट कर रहे थे। मुअम्मर अल गद्दाफी कभी भारत नहीं आए, उन्होंने हमेशा अपने नंबर दो को भेजा। तो एक बार चार मीनार पे भैया उनके जो नंबर दो नाम भूल गया, वो गए और चार मीनार पे नाचने लगे, तो इस पर बड़ी ज्यादा बहुत बेइज्जती हुई कि पागल आगल है क्या। तो उसके बाद बड़ी माफी आफी मांगी उन्होंने। फिर उसके बाद मुअम्मर अल गद्दाफी की वाइफ गई, इंदिरा गांधी से बोला, असरानी से बोला कि भैया आपको आना पड़ेगा और इंदिरा गांधी को आना पड़ेगा, चाहे जो भी हो जाए, इंदिरा गांधी को मेरे हस्बैंड ने बोला आना पड़ेगा। फिर ये असरानी साहब गए, असरानी साहब की वाइफ गई। अब आपको बता दूँ कि मुअम्मर अल गद्दाफी भयानक अय्याश इंसान थे, जो उसके हरम था इसका, उसमें इतनी इतने औरतों को टॉर्चर किया जाता है। ऐसा बोला जाता था कि इसके लिए लड़कियाँ सप्लाई होती थी, छोटी छोटी लड़कियाँ सप्लाई होती थी। ये पूरा ये जिसको देख लेता था वो औरत गई। औरत के लिए वैसे भी लीबिया बहुत खराब है, ठीक है, तो बहुत बुरी हालत थी। तो अब यहाँ पे यही हुआ कि मोरारजी देसाई बोला असरानी से, पहले तो पत्नी से मिले, फिर बोला कि आप असरानी को कल भेजिएगा। तो जब वो आए, हालाँकि बता दें कि बड़ा गर्म जोशी से वो बताते हैं असरानी कि बहुत मेरी वाइफ का बहुत ही गर्म जोशी से और सबका बड़ा अच्छे से स्वागत किया, बहुत अच्छे से बात की, सोने की घड़ी थी वो दे दी इन्होंने, और बोला कि बस एक चीज अटपटी लगी कि कैसे असरानी जो है वो मुझसे मिले बिना जा सकते हैं। तो मुझे बुलाया अगले दिन और बोला कि मोरारजी देसाई ने बोला था कि हमको न्यूक्लियर वेपन देंगे, कहाँ है वो, या उसकी टेक्नोलॉजी हमको बताओ। खैर कभी ऐसा हुआ नहीं, कभी बताया नहीं। यहां पे आपको बता दूँ इंदिरा गांधी भी मिली थी मुअम्मर अल गद्दाफी से, तो बहुत ही ऐसा तो सनकी इंसान था, बाद में तो पूरा पागल हो चुका था ये, ठीक है। फिर उसके बाद 2011 में अरब स्प्रिंग आता है, और अरब अरब स्प्रिंग में, अरब स्प्रिंग जब 2011 में आया, ये टूनिशिया से ही शुरू हुआ था। मोहम्मद बुआजीजी ने, मोहम्मद बुआजीजी ने साढ़े ग्यारह बजे दोपहर में तेड़ छिलक के आग लगा ली, रिश्वत से परेशान था। यहाँ बेन अली की सरकार थी, रातों रात रेवोल्यूशन आ गया, हर जगह रेवोल्यूशन आ गया। तब लीबिया की गली में हर जगह जिंगा जिंगा हो गया। जिंगा जिंगा ये जो शब्द है ये मुअम्मर, देखिए 2010-11 बूढ़ा हो चुका था मुअम्मर अल गद्दाफी, तो इसका बहुत मजाक उड़ने लगा था और रेवोल्यूशन आ गया था तो और मजाक उड़ने लगा था। तो इसने बोला मुअम्मर अल गद्दाफी ने कि जिंगा जिंगा मतलब घर घर में जाके सफाई करेंगे हम। तो जहां पे भी कोई ये जिंगा जिंगा वर्ड यूज करता ना, खूब ठहाके मार के हंसते थे लोग। और फिर वो 2011 में पकड़ा मुअम्मर अल गद्दाफी को, बहुत मारा, मार मार के मार दिया। पब्लिक ने जो 30 साल की भड़ास थी ना, 40 साल की, वो 2011 में निकाल दी। दौड़ा दौड़ा के मारा, इतना मारा इतना मारा कि मर गया मुअम्मर अल गद्दाफी। पब्लिक ने मार दिया उसे, सोचिए, और उसकी लाश को लटका दिया, जूते उते पहना दिए सब। तो उसके बाद फिर लीबिया में सिविल वॉर शुरू हो गई। अब 2014 में सेकेंड सिविल वॉर शुरू हो गई। 2020 में यहां एक त्रिपोली बेस्ड गवर्नमेंट थी, एक तोब्रुक थे, दोनों मिलिटेंट। लीबिया में बहुत बुरी, बहुत इस समय हालात बहुत बुरे हैं। अभी तो यूनिटरी गवर्नमेंट है, लीबिया ओपेक का भी पार्ट है, नेचुरल गैस ऑयल ये इंपोर्ट करता है। टेंथ लार्जेस्ट ऑयल रिजर्व्स आपको लीबिया में मिलेंगे। यूनाइटेड नेशंस का भी पार्ट है, नॉन अलाइन मूवमेंट का भी पार्ट है, नैम का भी पार्ट है। लेकिन अभी हालात बहुत खराब है लीबिया में, तो भारत का कोई भी डिप्लोमेटिक मिशन यहां पे नहीं है, ठीक है। तो अब इसमें हुआ क्या कि ये जो 17 भारतीय हैं, ये जो है इनको बोला गया कि हम ज्यादातर ये हरियाणा और पंजाब से हैं, तो इनको ये बोला गया कि चलो इटली चलो। इन्होंने ये बोला कि हम यहां पे ज्यादातर छोटे किसान हैं, तो जो भी माँ बाप के पास थोड़ा बहुत था वो उन्होंने बेच के पैसे इकट्ठा किए और बोला कि चलो बेटा इटली चले जाओ। तो इनको लगा कि इटली जाएंगे, वहां पे हम पैसे कमा लेंगे। मुझे बहुत दुख लगा होता है दोस्तों, मुझे पता है पंजाब में बहुत बड़ा पॉलिटिकल वैक्यूम है और एक अच्छी पॉलिटिक्स होनी चाहिए, तो आप लोग क्या कर रहे हो वहां के? मैं अभी चंडीगढ़ गया था दोस्तों, मुझे काफी दुख हुआ देख के कि मैं देख रहा हूं कार पे किसी ने अमेरिका का झंडा लगा रखा है, किसी ने यूके का झंडा लगा रखा है, किसी ने कनाडा का झंडा लगा रखा है। जब मैं, मैं कैब की, तो अब इसमें यही मतलब है कि ये बाहर जाएंगे, थोड़ा बहुत पैसे जब, जब तक हैं वो कैब चला रहे, जैसे ही पैसे हो जाएंगे चले जाएंगे। क्यों जाना है बाहर? पंजाब में रहो भाई, गुरु नानक मत भूलो, उनकी धरती है ये, समझ रहे हो? सिखिज्म की स्थापना जब हुई थी ना, भारत से हुई थी। यहीं रहो, बनाओ ना पॉलिटिकल पार्टी, आप बनाओ पॉलिटिकल पार्टी, किसने रोका है? पॉलिटिकल वैक्यूम को भरो। एनीवे छोड़िए, इस पे अभी हम नहीं जाते फिलहाल, बट ज्यादातर पंजाब हरियाणा से थे और कोई 23 साल का, कोई 26 साल का, कोई 21 साल का, ऐसे थे। तो अब भैया इटली में इनको भेजा, ये ट्रैवल एजेंट्स ने खूब पैसा लिया। आपको बता दूं कि एक एक इंसान से 12-14 लाख पूरे प्रोसेस में लिए गए हैं और ये जनवरी फरवरी से प्रोसेस शुरू हुआ। अब इन्होंने सोचा हम इटली जाएंगे, तो इटली गए यहां पे काम की तलाश में, लेकिन हुआ क्या कि पहले इनको दुबई बेच दिया गया, बेच दिया यहां पे एजेंट्स ने बेच दिया दुबई, वहां से फिर इनको इजिप्ट बेचा गया। परमजीत बताते हैं कि मैं जब दुबई गया मुझे इतना मारता था वो, पहले तो हमको समझ ही नहीं आया कि हो क्या रहा है हमारे साथ, और हमको इतना मारा पीटा जाता था कि बहुत बुरी हालत। उसके बाद फिर मुझे इजिप्ट भेज दिया गया, फिर मुझे लीबिया भेज दिया गया, जुआरा सिटी, और वहां पे मिलिटेंट्स ने हमको कैद में रखा, हमको बहुत मारा, बहुत पीटा।
और महीनों महीनों तक वो बॉन्डेड लेबर करवाते हैं, कोई पैसा नहीं देते। कोई मर जाए, टोनी मर तो गया, 21 साल का लड़का बेंगाजी में मर गया, सारी उम्मीद खत्म हो गई थी। लेकिन फिर मुझे एक यहाँ पे एक और बच्चा है शर्मा करके, मैं नाम, तो उसने बोला कि मैंने इंस्टा पे एक एमपी का नंबर देखा, उनको बताया मैंने, वहां से फिर प्रोसेस शुरू हो गया। फिर भारत सरकार जो है वो हरकत में आई। आ, उसके बाद फिर यहां पे टुनिशिया में बगल में इंडियन एम्बेसी है, वहां से कॉन्टैक्ट कॉन्टैक्ट किया और फिर यहां लगातार जो है वो प्रोसेस शुरू हो गया था। प्रेशर बनाया गया, नई दिल्ली और टूनिस ने मिलके, दोनों ने मिलके लीबियन सरकार पे प्रेशर बनाया, तब जाके वहां पे भारतीयों को छुड़ाया गया। अब लेकिन इसमें हुआ क्या कि यहां पे तुनिशिया ने भी, सॉरी लीबिया ने भी इनको पकड़ लिया, छुड़ा तो लिया लेकिन पकड़ लिया कि इलीगल तुम हमारे देश में एंटर किया। एक्चुअली इनको डोंकी रूट से ले जाया गया। डोंकी रूट क्या होता है? हाईली डेंजरस रूट, जब इलीगल रूट होता है ना कई बार कि पैसे से नहीं होते हैं लेकिन हमको जाना है, हालांकि इनका इनके पास सब कुछ था, वर्क परमिट भी था, वीजा भी था, लेकिन उसी रूट से ले गई है और उसके बाद बेच दिया यहां पे। तो फिर इनको छुड़ाया गया। तेरह जून को सारी जो है उन्होंने तैयारी कर ली थी, होटल वोटल सब इंडियन एम्बेसी ने किया, बुक हो गया था, लेकिन वहां से जो है जो होटल वाला था उसने पुलिस को इन्फॉर्म किया और उसके बाद इनको जेल में डाल दिया गया। और फाइनली हम देखते हैं कि जुलाई में फिर लीबियन अथॉरिटीज के ऊपर प्रेशर बनाया, तब इनको छोड़ा गया। सत्रह भारतीय फाइनली जो है बीस अगस्त को भारत आ गए और ये सीन्स हमको देखने को मिले हैं। तो ये बड़ा ही एक ऐसा लम्हा है जो काफी ज्यादा दर्दनाक, मतलब ये तो बहुत ही ज्यादा भावुक है, लेकिन ये जो कहानी है बहुत ही दर्दनाक है। बताते हैं कि इतना टॉर्चर, दिल खाना ना नहीं देते थे, मारा पीटा जाता था, बहुत मारते थे, काम ना करो, अगर काम नहीं किया तो एक डेढ़ घंटे तक लगातार मारते जा रहे हैं। कुछ लोग खाली फन के लिए मारते हैं, तो ब्रूटली टॉर्चर है ये, है ना। और हमको लग भी नहीं रहता हम बचेंगे, लेकिन बच गए। तो भाई मैं आपसे यही बोलूंगा कि देखो, अगर आपको जाना भी है कहीं तो बहुत ही सोच समझ के जाओ, देख दाख के जाओ, ऐसी ट्रैवल एजेंसी से कनेक्ट करो जिसका नाम हो, ठीक है, जो रजिस्टर्ड हो, ऐसे से नहीं। हालांकि यहाँ पे सारी जानकारी ट्रैवल एजेंट्स की दे दी है यहाँ पे जिन्होंने ये काम किया। ये तो राक्षस है ना, मतलब ये तो इंसान की शक्ल में राक्षस है। एडिक्शन, स्ट्रेस और टाइम मैनेजमेंट, ये शानदार कोर्स आप जरूर अवेल करें, आपको बहुत ज्यादा फायदा होगा। Thank you so much.